इस तरह कि आवास का अन्वह तो आप सभी को होगा और यह आपके डेली लाइफ के आपको सुनने को मिलती है चाहे वह आप दूसरों सुसनों या खुद से आपको गबरानी की जुरत नहीं है हो सकता है यह नॉर्मल है और हो सकता है यह अपनॉर्मल भी हो तो गैस की जो समस्या होती है जिसको आप बोलते हैं पाद नॉर्मल भाशा में और फाट बोलते हैं यह एक ऐसी समस्या है जिसकी शिकायत तो लगबख सभी को होती है लेकिन इसको बताना बहुत ही जादा आपको फिल करनी की ज़ुरत नहीं है अम इस वीडियो में पहचान क समान्य रूप से अगर आप साथ से दस पर फाट कर रहे है तो यह बिलकुल नॉर्मल है लेकिन यह इससे जादा बाल हो रहा है तो यह हो सकता है आपके अपान वायू से कनेक्टिड हो अपान वायू जो होती है यह पांच प्रकार की जो हमारे शरीर में वायू होती है उसमें से एक है अपान वायू जो है शरीर में बने अपसिस्ट अहार को यानि कि जो ऐसे फूट वेस्ट प्रोड़क्ट्स होते है वियूरीन होता है आपका स्पम होता है यह शरीर से बाहर निकालने के लिए प्रेरित करता है और अगर आपके शरीर में अपान वायू कूपित है या फिर इंबैलेंस है तो या आपके शरीर में बहुत ही जाधा गैस कॉस करता है इसको समाने भाशा में अगर हम बोले तो बहुत ही जाधा पाद का आना अपान वायू अगर हमारे शर यहां आपके शरीर से कुछ ऐसी चीजों को बाहर नहीं निकाल पारा है due to some reason हम जानें के इसके कारण को भी किया क्यों हमारे बॉडी में बैलेंस होता है दूसरा किसी का पेड बहुत फूला सा लगता है जानी कि जो अपानवायू है वह शरीर से गंदगी को बाहर नहीं ले चापाती और तीसरा होता है बार-बार गैस का पास होना और कहीं बार होता है कि बहुत ही जाता बदभू उतर गैस निकलती है बहुत सारे लोग बोलते हैं कि ठुस्की आना है वो ठुसकी जो होती, यानि कि जब आवाज कम होती है पान में और बहुत ही जादा स्मेल देती है, इसका मतलब है कि आपका अपानवायू प्रकुपित है और बहुत ही जादा मात्रा में यह आपके बॉड़ी में इंबैलेंस क्रियेट कर रहा है सबसे पहले हम समझते हैं अपानवायू जो होता है, मदर नेचर से कनेक्टेड होता है जो अपानवायू होता है, वा पृत्वी तत्वा से कनेक्टेड होता है आजकल के डेली लाइफ में हम अर्थ एलिमेंट से काफी दूर होते जा रहे हैं के लिए हमारी बॉडी में Earth Element Imbalance हो रही है हम कभी भी Earth के Contact Meं नहीं रह पाते हैं अगर आपके बॉडी में Earth Element कम है तो यहाँ आपके अपशले में प्रकुपित करेंगा इसके लिए करना आपको ये है कि आप डेली at लिस आदे से लोग क्या करते हैं? पानीको ऊपर से पीते हैं, इससे आपका पानवायू इम बैलेंस होता है, क्योंकि आपान का मतलब होता है, साससे बाः जाना, जब हम ऊपर से पानी पीते हैं तो आपके बॉड़ी में एर को भी इन्हेल करता है, air हमेशा नाक की माध्यम से ही जाना चाहिए कभी भी आपको पानी के साथ air को नहीं लेना है इससे आपका पानवाई imbalance हो सकते हैं तो हमेशा मुह लगा कर ही पानी पीना है तो आईए जानते हैं कि कौन से ऐसे diet है जो आपको follow करने अगर आपको gas हो रहा है सबसे पहले avoid करने आपको कच्ची चीजे जितनी भी कच्ची चीजे हैं वह avoid करो क्योंकि इससे आपका पृत्वी तत्व भी imbalance होता है और ही जादा थंडी चीजे का अस्तमाल नहीं करें तो जैसे अच्छी bacteria होती है जिसकी कमी से भी gas बनती है तो उसके लिए आपको एक sporola quarter आता है gut flora होता है उसको रोजाना आप उपयोग मिलाए या फिर आप ले सकते हैं दई, चांस यह सब भी ले सकते हैं लेकिन सुर्यास्त के बाद इसको नहीं लेना है आपको दो भर के टाइम ही लेना है रोज अद्रग का अस्तमाल करें जहाए आप खाने में डाल सकते हैं या फिर इसको आप बॉटर में बॉइल करके भी ले सकते हैं थोड़े से हनी के साथ हनी और अद्रग बहुत ही अच्छा होता है शेरीग में अपानवाई के बैलेंस के लिए लेकिन जिनको भी प्त्य प्रवृति यानि की जिनको बहुत जादा आसिटी बनती है जिनके शरीर के जो प्रवृति गरं होता है वह अद्रग का इस्तमाल नहीं करें उसके जगाँ पे आप सॉफ का अस्तमाल कर सकते हैं जिनको भी gas की problem है, वा एक mudra जरूर रोज लगा है, उस mudra का नाम है अपानवायु mudra, करना ये है आपको, आपके जो index finger है, और middle finger है, उसको आपके थम से आपको इस तरह से रखना है, और आपकी जो ये दो fingers है, उसको आपको सीडी रखना है, और इस तरह से ये mudra लगानी है यह मुद्रा आप कभी भी लगा सकते हो, चलते समय भी लगा सकते हो, बैठे समय भी लगा सकते हो, या कुछ काम करते समय भी लगा सकते हो, अगर आप ध्यान में यह मुद्रा लगा तो यह जादा असरदार होती है, यह मुद्रा आप रोज लगा सकते हो, लेकिन प्रेग्ने जितने भी गड्ळोरा वाली चीजीजे है, वह आपको खानी है, कच्ची चीजो्का इस्तरमाल नहीं करना है, हमेशा नेचर में आपको गरम चीजे लेनी है, और risks वाली चीज़ों का इस्तरमाल नहीं करना है, अगर आपको ये वीडियों अच्छी लगी होते से शेयर जलु झाल झाल